नमस्का दोस्तों मैं हूं तबन्ना आप देख रहे हैं ओके क्रेडिट बहुत बहुत स्वागत है आपका और आज एक पर फिर से आपके लिए लेकर आई हूं अच्छा बिजनस आइडिया हम सब जानते हैं कि जब भी कोई पाटी होती है या फिर छोटा मोटा गेट ऐसे में कई बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि आप रेस्टरॉन नहीं जाना कोई ऐसा ही छोटा मोटा ठेले से खाना खालेंगे रेडी वाले से खाना खालेंगे तो उसका अपना ही मसा होता है यानि कि धाबा स्टाइल या फिर कह सकते हैं कि स्ट्रीट फूट स्टाइल तो ऐसे में बहुत अच्छा option मिलता है वो होता है बियानी बियानी दोठा की होती है, wedge भी होती है, non-wag भी होती है और बियानी से पेट भी भर जाता है और आप कह सकते हैं कि स्वाद में नया twist भी आ जाता है तो बियानी का business आप कैसे शुरू कर सकते हैं? कितनी लागत आपको आएगी कैसे आप इसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं वो तमाम चीजें इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी लेकिन आपको वीडियो को अंतक देखना है पसंद आये तो लाइक कीजिए शेर का बटन जरूर दबाईए और सब्सक्राइब कीजिए ह बिर्यानी का ठेला लगा कर बिजनस करने की शुवात कैसे की जा सकती है जब आप बिर्यानी का ठेला लगाने जा रहे हैं तो आप सामान्य परिवार से ही आते होंगे और सामान्य परिवार में कभी ना कभी खाना पकाना भी पड़ता है तो आपको खाना बनाना आता ही यदि बिरियानी बनानी आती है तो ठीक है वरना किसी बिरियानी बनाने वाले कारीगर को हायर कर सकते हैं उससे बिरियानी बनवा कर बेच सकते हैं अब अपना बिजनस का ठिकाना तलाश हैं। आपको अपने बिजनस का ठिकाना तलाश ना होगा। आपको ऐसी जगा तलाश नी होगी जहां पर बिर्यानी खाने वाले अधिक से अधिकाते हों। यानि ऐसी जगा जहां भारी संख्या में लोग आते जाते हों। ये जगा रि बिजनस के लिए सही हो सकते हैं शुरू में बिजनस चलाने के लिए क्या करें कोई भी नया बिजनस चलाना या उसे जमाना आसान नहीं होता लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं कि उसे किया ना जा सके पैसे कमाना कोई बच्चों का खेल तो है नहीं पैसे कमाने के लिए आपक परकेट की अन्य बिर्यानी से आपकी बिर्यानी का स्वाद अलग होगा तो ग्रहक आपकी तरफ खीचा चलाएगा। बिजनस की शिरुआत कैसे करें। आपको पहले ही दिन 20 किलो चावल की बिर्यानी नहीं बनानी है। इसलिए सबसे पहरे दो किलो चावल इस्तेमाल करें वो जब बिग जाएं तो दूसरी बिर्यानी के बनाने की तैयारी करें इससे आपके ग्राकों को ताजी बिर्यानी मिलेगी जिसका टेस्ट अलग ही होगा ये सिलसिला एक सबता तक जारी रखें और जब ये मैसूस होने लगे कि अब आपको दो किलो चावल की बिर्यानी से काम नहीं चलेगा तो आप अधिक बिर्यानी के लिए चावल खरीबना शिरू कर दे इससे आपके ग्राकों को और आपको परिशानी नहीं होगी नहीं आपके ग्राकों को बिर्यानी का इंतिजार करना पड़ेगा आपको भी बार-बार बिर्यानी भी नहीं बनाने पड़ेगी कितने प्रकार की होती है बिर्यानी बाजार में बिर्यानी कई प्रकार की बिखती है ये सब ग्राकों की पसंद पर निर बर करता है कि वो किस्ताकार की बिर्यानी खाना चाहते हैं इसके लिए आपको अपने बिस्नस वाले एरिया का सर्वे करना है वैसे मारकिट में दो तरह की बिर्यानी अधिकांश खाया जाती है wedge और non-wedge बिर्यानी वेज बिर्यानी लगबग एक ही तरह की होती है ये बिर्यानी चाबल और टमाटर से बनाई जाती है जिसमें प्यास, टमाटर, सोया बिंगी, वड़ी वगएरा इस्तेमाल होती है इसके साथ सलाद, चट्नी, रायता आधी दिया जाता है नौन वेज बिर्यानी में कई तरह की बिर्यानी बनाई जाती है जैसे चिकन बिर्यानी, मतन बिर्यानी, अंडा बिर्यानी, फिश बिर्यानी ये नौन वेज बिर्यानी आजकल मारकेट में बेची जाती है लेकिन इसमें सबसे अधिक डिमांड चिकन बिर्यानी की होती है इस के लिए आप बहुत छोटा सा और अट्रैक्टिव नाम खोजें और उसमें बिर्यानी शब्द आवश्चे जोड़ें ये नाम इतना असान होना चाहिए कि लोगों की जुबां पचर जाए जैसे छोटू की बिर्यानी, उस्तार्ग बिर्यानी, हैद्राबाद की मशूर दुन लोग आपको मिल जाएंगे, जरूरी कागजा दे कर असानी से आप बनवा सकते हैं, खाने से जुड़े बिजनस के कारण आपको FSSAI से फूर लाइसेंस लेना होगा, दूसरा आपको लोकल अथॉरिटी, ग्राम पंचाय, टाउन एरिया, नगर पाली का नगर निगम के फू आपको GST नंबर भी लेना होगा, लागत, इस बिजनस में कितनी लागत आएगी ये जाना बहुत जरूरी है, बियानी बराने के लिए गैस, चूला, प्रेशर कूकर, भगोना, कटोरा, एक छोटी टंकी रायते के लिए और एक पीने के पानी की टंकी, बड़ा सा डस्ट व परेद में आपको शुरू में थोड़ा खर्चा पड़ेगा, इस बिजनस में आपको 10-20,000 रुपे की लागत तो आएगी, इस तरह क्वालिटी बनाएं, मुनाफ़ा कमाने के लिए आपको सोचना होगा कि आप कम सेल करके अधिक प्रॉफित कैसे कमाएं, जब आपकी सेल अधिक हो जाएगी, तो आप यदी मामूली सा मुनाफ़ा बढ़ाएंगे, तो आपको काफी बच्चत हो जाएगी, इसलिए आपको शुरू-शुरू में तो क्रॉफित और अधिक सेल करने की पॉलसी बनानी चाहिए, सबसे पहले मार्केट से हटकर टेस्ट देना होगा, इतनी बिर्यानी बनाने पर 850 रुपे खड़ चाता है, मारकेट में रिफाइंड ओयल की बिर्यानी 200 रुपे किलो की बिक्ती है, तो आप कुछ दिनों अपने ग्राकों को बुलाने के लिए 200 रुपे किलो ही बेचें, आपको 2 किलो चावल की बिर्यानी पर 350 रुपे बचत ओर दिन में आप ने 10岩शावल की बेडियानी बेच ली तो आपको iq1750 बचल की बचत होगी जो आपको महीने hvor में 25000 से अधिक हो जाएगी यजिक्या की 6 महीने भर बाद 200 कीई ब्र्यानी की हो जाएगी तो आपका मुनाफ़ा उतना बढ़ जाएगा इसका असानी से नुमान लगा सकते हैं इसके बाद जो अपना मुनाफ़ा पांच रुपे किलो बढ़ाएंगे तो आपको 300 रुपे रोज का अतरिक मुनाफ़ा होगा इससे ग्राह भी नराज नहीं होगे और आपका मुनाफ़ा भी बना रहेगा चलिए फिर एक और बिजनेस की बाद हमने कर ली कि बिर्यानी का बिजनस सबसे अच्री बात यह है कि अपने बजट के हिस आप से लेकर चल सकते हैं यानि कि आपका बुझे लगता है कि एक चोटी सी दुकान भी नहीं अगर एक छोटा साहित के पास टेबल है उसमें पर आप बहुत बढ़ता रख लें तो आपका काम चल जाएगा क्योंकि ऐसे कई बार आपने भी दीखा होगा कि छोटे से टेबल पर भी लोग अपना समान रखके खाना बनाने का समान रखके अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं तो एक बार ट्राइज जरूर कीजेगा नमस्कार आपके बिजनस का सचा साथी